बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr Sripati Tripathi. आइए जानते हैं कि कुंडली में ऐसे लगता है सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण लगना अशुभ माना जाता है क्योंकि यह देश दुनिया से लेकर सभी लोगों पर भी बुरा असर डालता है। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य ग्रहण लगे तो उसकी जिंदगी मुसीबतों से भर जाती है। सूर्य ग्रहण केवल आकाश मंडल में ही नहीं लगता है, बल्कि यह लोगों की कुंडली में भी लगता है। किसी भी जातक की कुंडली में सूर्य ग्रहण लगना बहुत अशुभ होता है। यह उसकी जिंदगी के कई पहलुओं पर बुरा असर डालता है और उसकी तरक्की में बाधा बनता है। इतना ही नहीं, कुंडली में सूर्य की कमजोर स्थिति या सूर्य पर ग्रहण लगना मानसिक और शारीरिक सेहत पर भी बुरा असर डालता है। कुंडली में ऐसे लगता है सूर्य ग्रहण। यदि राहु का बुरा असर सूर्य पर पड़े तो उससे कुंडली में सूर्य ग्रहण बनता है। यदि सूर्य के साथ राहु का होना या राहु का लग्न में बैठना सूर्य ग्रहण का कारण बनता है। राहु का इस तरह सूर्य को पीड़ित करना पितृदोष भी लगता है। सूर्य ग्रहण कुंडली के जिस भाव में बनता है उससे संबंधित क्षेत्र में व्यक्ति को ढेरों मुसीबतें झेलनी पड़ती हैं। लिहाजा इसका समय रहते निश्चित रूप से उपाय कर लेना ही बेहतर है। सूर्य ग्रहण के कारण होते हैं ये नुकसान। कुंडली में सूर्य ग्रहण हो तो व्यक्ति के जीवन में बहुत उतार चढ़ाव आते हैं। उसके जीवन में कभी स्थिरता नहीं रहती है। सूर्य ग्रहण जातक की हड्डियों को कमजोर करके उसे कई तरह की समस्याएं देता है। सफलता और सम्मान नहीं मिलता, उल्टे जिंदगी में मानहानि या दंड भुगतना पड़ता है। व्यक्ति में आत्मविश्वास नहीं रहता है। घर में पिता और महिलाओं के साथ विवाद चलते रहते हैं। शादी में देरी, संतान के कारण दुख उठाने पड़ते हैं। ऐसे जातक के मुंह में हमेशा थूक बना रहता है। वह किसी गंभीर बीमारी का शिकार हो सकता है। सूर्य ग्रहण के बुरे असर को दूर करने के हमारे यहाँ शास्त्रीय उपाय हैं। क्या है, आइए बताते हैं। कुंडली में सूर्य से संबंधित कोई भी दोष या ग्रहण मतलब सूर्य ग्रहण हो तो जातक को गेहूं, गुड़ और तांबे का दान करना चाहिए। अपने सिर पर छह नारियल वार कर पानी में बहा देने से तुरंत लाभ मिलता है। हनुमान चालीसा का पाठ करने से भी लाभ मिलता है। याद रखें कि हनुमान चालीसा का पाठ करने वाले लोगों को नॉन वेज शराब से दूर रहना चाहिए। ऐसे लोग जिनकी आंखों की रोशनी चली गई हो, उनके लिए दान, मदद आदि जरूर करें। पीपल के पेड़ में जल जरूर चढ़ाएं। अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें और निश्चित रूप से कमेंट्स करें। आप सब यूं ही बने रहें। मिलते हैं और वीडियोस के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।